नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 और 23 मार्च के आपके राशे के महाराशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बर्तिडे है या फिर ने नुश्री है आप शबी को मैर्ट रपशे देर शारे शूप काम नाएं आप दिन दुगनी रात चौगनी तरिकी करें तो आई दो सुन सके शाथ बात करते हैं याश में गराओं की तदी केश होंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इने शबी के शुराब की राशी पर क्या होगा किन कीन चीज़ों को लेकर राश में आपको सावधने नहां होगा और आकर कौन कौनशे कारी आपके लिए भाग इन शबी की महतापून जन कर देंगे दोसों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और शुरू सरी कर अंदर तक जरूर देखें दोसों वीडियो के अंद में बहुत यच्छी उपाई हैं जोने आपकर करके इन दो दूनों को और भी ज्यादा लाबगारी बना पाएंगे उच्छे पहले दोसों यदि आप चैनल पर नए हैं तो दोसों चैनल को पर सब्सक्राइब कर लें शाथे बेल आइकन को प्रेश करके और बोश लेट कर दें तो आई दोसों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गराओं के जित्ति के बारे में दोसों सबसे पहले बाईश मा बुदवार का दिन रहेगा किरिश्म बच की पंज में तितनी रहेगी और दोस्तों इस दिन बुशा का नाम का नश्यत रहेगा वह दोस्तों दिन योग की बात करें तो दोस्तों दिन हर्शन नाम का शुब्योग और बज्जर नाम का शुब्योग रहने वाले हैं दोस्तों ध्यान रहे आप यह शुमे कोई भी शुब और महत्पुन कारे को भूल शे भी ना करें और दोस्तों जलने माई दिन तुलाराशी को प्रांथ ब्रिश्वी ग्राशी पर संचार करेंगे मैं दोस्तों के लिए दिन की बात करें तो दोस्तों दिन बुदवार के दिन रहेगा कृश्म बच की सच्छी तिती रहेगी और दोस्तों दिन अनुराधा नाम का नर्शत रहेगा दोस्तों इन दिन बज़नाम की योग की उप्रांती शर्वार्शी दिनाम का शुभ्योग रहेगा और दोस्तों यह योग भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्पून शाबित होंगे राव कल के शमय दोपर के 12 बचकर 23 मिट से लिकर दोपार के 12 बचकर 24 मिट रहेगा और दोस्तों चनरमाई दिन ब्रिशिक राशी पर ही शिंचार करेंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं दो दोटनों की जो गरहों की सत्ती है और चनरमाई का जो गोचर है आपकी राशी पर क्या क्या प्रभाव लिकर आती है चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विक्तारशी में काम्याब रहते हैं तो दोस्तों उनकी मदद से विशम ताएं बहुत हद तक नियंत्रन में रहेंगी जहां तक होश्र के धन को बचाएं दोस्तों यस में आप कुछ नए लक्ष निर्दारित करेंगे एवंग उनको जल्द से जल्द प्राप्ट करने के प्रयाश करेंगे हलांकि दोस्तों गिनेश जी आपको धहरिशे आगे बढ़ने का शला देते हैं दोस्तों इन समयों में आपके जो दिन है आपके लिए विपरित पस्तेतियां वाला कहा भी जा सकता है दोस्तों यसमें आपको अपने लक्ष प्राप्ट करने के लिए शंगर्श करना पड़ सकता है कोई युजना असफल सिध्य हो सकती है जो आपको निराशा की और ले जाएगी आपको अपने भानोओं पर निंतन लंखना होगा शकार्थम्क वैवार और सोचीछ आपको आपकी प्रषणियां इसच्टे आपको बाहर निकाल सकती है दोस्थों आपको अपने रिस्तों में कुछ परिशानी का सामना भी करना पर शकता है दोस्तों यश्व में अपने इगो को अपने रिस्तों से बाहर निकाल दें तो आपके लिए बहतर होगा वह दोस्तों यश्व में आपकी करियर को लेकर बात करें तो आपके करियर के लिए लक्ष निर्दा प्रवाइद होगा वह दोस्तों इन दुनों गर आपकी लव लाइब की बात करें तो आप काफी बैलेंस करके चल सकते हैं जिसमें प्रेमी को भी पूरा शमय देकर उन्सकी सभी शिकातों को दूर कर सकेंगे दूसरी और आप अपने मित्रों और प्रिवार जनों के प्रति अ जीवन में दखल अंदाजी बिल्कुल ना करें आपके रिष्ट्य को यह प्रभाइद कर सकती है वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों यह श्मी दांत या फिर दाढ़ी जो है उसमें आपको कुछ दर्द हो सकता है दोस्तों यह जो समय है सिख चग और मारदर्शिकों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा बड़ी कमपनियों में कार करने वाली व्यक्तियों के लिए भी यह श्मी परती कारक दिन हो सकते हैं दोस्तों इसा गिनेज जी कहते हैं वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी वित्ति सिती या आपको इनोवेशन फर अधिक ध्यान देना होगा आपको अपने वरिष्ट अधिकारियों से निश्चित रूप से जो है परशन सा प्राप्त हो सकती है वह दोस्तों इसमें आपकी आर्थिक सिती की बात करें तो यह दिन अंगित करता है कि आप पेशों की मदद से अपने जिवन सेली को बनाई रख सकेंगे इसमें कोई भी समझता नहीं करेंगे ठीक इसी समय आप अधिक पेशे कमाने के लिए भी उगत सकते हैं मैं दोस्तों अगर आप गुसा करेंगे तो आपकी शारी उर्जा यूही बेकार हो सकती है इसके बजाए आपको इन दिनों में लंबेश में से महसूस हो रही ठकान उर्टनाव दूर होंगे उनमें आपको अराम मिलेगा दोस्तों इन परिशानियों से अस्थाई निजात पाने के लिए आप अपने जिवन सेली में बदलाव लाने की कोसिस करें और दोस्तों यह बदलाव लाने का शहीच समय भी होगा दूश्र में जिवन सेली से पेसे से जूड़े किसी भी मुद्य को लेकर बहस्ट करने की आशंका भी बन सकती है यह समय आप किसी पैसे समय जो कारह उनमें बहस्ट कर सकते है इसे अप ठोड़ा शाधनी बरते हैं दूश्व अपने वह पर स्यम रखें और कोई भी बात को यश्मे आप सोच समझ कर ही बोलें वह दोस्तों यश्मे फिजुल खर्ची पर आपकी साथी जो आपको लेक्चर दे सकता है नाती पोतों से यश्मे काफी खुसी मिल सकती है जो लोग अब तक सिंगल हैं उनकी मुलकात यश्मे कुछ खास होने की समवनों बन रही है लेकिन दोस्तों बात को आगे बढ़ाने से पहले यह बात जरूर जानने कि कहीं वो किसी अन्यवक्ति के साथ तो रिष्टे में नहों हो दोस्तों यश्मे कोई रोचक उपन्यास या फिर मेंगनीज को पढ़के आप समयों को व्यथित कर पाएंगे दोस्तों यश्मे साधी से ठी की ताजगी का अनुबाव दे सकता है वह दोस्तों यश्मे आप कांसे केक गोल टुकडे को हरे कपड़े में लपेट कर जेब में रखने से आपकी आर्थिक सिधी जो है यश्मे सुधरेगी दोस्तों यश्मे आपको कौन से महत्पन उपाय को करना चाहिए दोस्तों आपक कर साथ घर पेरिवार के दोसं भी दूर होते हैं जैंको यश्मे आप इन उपायों को जरूर करें शाथिं घर की पस्य उतर दिशा में पेशी आप रखें इसे दोस्तों धनलाब होगा और पेश Vocês्Am вещи होंगी तो दोस्तों यह उपायों को यश्मे आप शूरू करें बहुती लाब करी उपाए हैं आपकी जोन में भाग उदर करने के लिए आपके लिए बहुती उत्तम शिद होंगे तो दोस्तों इन्हें करने और शाती और शेयर दिख जानकारों के लिए आप मारे चेल्ग को भी सब्सक्राइब कर ले शाती बेल आइकन को प्रेश कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भोले धन्यवाद